Hello friends, Abhipsa education for excellence के इस ई लर्निंग क्लासेस में मैं दीपा वर्मा आप सभी का स्वागत करती हूँ। तो बच्चों, हम अपने एग्जाम मिशन की ओर निकल चुके हैं, मिशन 2023 जो हमारा मार्च में होने वाला, मतलब हमारा क्या है, मार्च मिशन। ओके, तो अभी हम कक्षा 10वीं के सामाजिक विज्ञान को पढ़ रहे हैं, ये जो cgboard के एग्जाम पर आधारित है। ठीक है, तो ये हमारा एग्जाम सीरीज किसके लिए है, कक्षा 10वीं सामाजिक विज्ञान के लिए। ठीक है, तो हम हमने पिछले लेक्चर में इकाई एक के संसाधन एवं विकास को पढ़ा था। इसमें दो अन्य इकाइयों की बात की जाए तो विकास की समझ और भूमि संसाधन, है ना। ये जो इकाई एक है वो कुल कितने अंकों का होने वाला है भाई, नौ अंकों का, जिसमें से दो अंक के एक प्रश्न, चार अंकों के एक प्रश्न और एक अंक के तीन प्रश्न आने हैं, है ना। तो हमने संसाधन एवं विकास में उस चैप्टर को पूरा देखा है कि वन मार्क्स से क्वेश्चन कैसे बनेंगे या दो और चार मार्क्स से क्वेश्चन कैसे बन सकते हैं, है ना। हमने ये समझ लिया। इकाई एक अध्याय एक हमने फिनिश कर दिया है। आज हम अपने सेकेंड लेक्चर अध्याय दो भूमि एवं संसाधन को पढ़ेंगे। ठीक है, तो भूमि एवं संसाधन हमारे भूगोल का दूसरा चैप्टर है, है ना, और इकाई एक के अंतर्गत आता है, जिसमें टोटल आवंटित अंक कितने हैं, नौ। ठीक है, तो इसमें अधिकतर अगर पिछले आप प्रश्नों को, पिछले वर्षों के प्रश्नों को देखेंगे तो इसमें से ज्यादातर दो मार्क्स के क्वेश्चन या कभी-कभी चार मार्क्स के क्वेश्चन पूछे गए हैं। ठीक है, वन मार्क्स के क्वेश्चन बहुत ही कम पूछे गए हैं। फिर भी मैं आपके लास्ट में इस लेक्चर के वो लास्ट में अगले वीडियो में इस पूरे वन मार्क्स के क्वेश्चन जो भी इस क्वेश्चन चैप्टर से संभावित हो सकते हैं मैं उसको आपको बताऊंगी। ठीक है, तो चलो ये लेक्चर हम शुरू करते हैं। ठीक है, तो देखो हमारा चैप्टर क्या था, भूमि संसाधन, है ना। तो इस चैप्टर में हमें पूरा क्या पढ़ना है, भूमि संसाधन के बारे में। ठीक है, तो देखो पहले हम क्या पढ़ेंगे, भूमि संसाधन, है ना। हमारा चैप्टर का पहला टॉपिक क्या है, भूमि संसाधन। उसके बाद भूमि के उपयोग, कि भूमि का उपयोग कैसे है, है ना। अब चलो बताओ बच्चों, भूमि संसाधन क्यों है। ठीक है, हमने पिछले चैप्टर में पढ़ा था संसाधन एवं विकास। तो कोई चीज संसाधन कब होती थी बताओ, कब होती थी, जब उसका हम उपयोग अपने आवश्यकताओं के अनुरूप करते थे। ठीक है, तो भूमि भी एक संसाधन है, क्योंकि भूमि का क्या करते हैं हम उपयोग, तभी तो हम भूमि उपयोग पढ़ रहे हैं, है ना। तो भूमि भी क्या हुई, संसाधन। अब भूमि का उपयोग कैसे होता है, तो विभिन्न तरीकों से। किस तरीके से, आप कृषि के लिए करते हैं, वन के लिए करते हैं, उपवन के लिए करते हैं, चराई के लिए करते हैं, या क्या कहीं पे मकान बनाते हैं। तो ये क्या हुआ, हम भूमि का उपयोग कर रहे हैं, इसलिए क्या हुई, भूमि एक संसाधन हुई, है ना। तो भूमि संसाधन क्यों है भाई, पता चल गया क्यों, क्योंकि भूमि का उपयोग हम अपनी आवश्यकताओं के अनुरूप करते हैं। जिस जैसे भूमि पर कृषि कृषि करना, खेती करना, पेड़ पौधे लगाना, वनोपज उगाना, चराई के लिए या मकान बनाने के लिए, रे, रोड, रेलवे बनाने के लिए, तो ये क्या हुआ, हम उसको अब उपयोग कर रहे हैं, इसलिए क्या है, भूमि भी एक संसाधन है, है ना। ठीक है, तो भूमि संसाधन क्यों है भाई, भूमि का उपयोग कैसे कैसे होगा ये समझ लीजिए। उसके बाद अगर भूमि उपयोग कर रहे हैं, है ना, तो इसका क्या होगा, कृषि के लिए भी हो रही है, वनोपज के लिए, वन के लिए भी हो रही है, है ना। तो क्या हमने उस चैप्टर में पढ़ा था, याद है, संसाधन और विकास। तो संसाधन है भूमि, उस विकास भी होगा, रेलवेज भी बनेंगे, रेल लाइन भी बिछेंगी, सड़कें भी बनेंगी, सरकार फैक्ट्रीज भी लगाएंगी, तो ये सब कहाँ होगा भाई, है ना, भूमि में होगा। तो सरकार क्या करेगी, जब उसको एक शहर से दूसरे शहर को जोड़ना है तो वह तो रेल लाइन बिछाएगी, सड़कें बनाएंगी, तो कहीं ना कहीं भूमि पे ही बनेगा, जमीन पे ही बनेगा। तो क्या करेगी सरकार, उस भूमि को अधिग्रहित करेगी। सरकार क्या करेगी, जिनकी वो निजी स्वामित्व की भूमि है, किसी किसान की है, किसी पर्सन की है, तो क्या करेगी वो उस भूमि को लेगी। जैसे हमन गांव में देखते ना कि हम कभी कभी होते हमारे गांव के बीच से रोड निकलथे त का होथे, हमर खेत ला सरकार लेथे, ओकर बदला हमन ला पैसा देथे, है ना। अभी अभी देखा तो कई झन के घर से रोड निकलत होई या तो कोई रेल लाइन बिछत होई ककरो गांव में, है ना। त काय होथे, सरकार हमर खेत ला लेथे कि काबर के खेतों के बीचों बीच से कई झन के जाथे, है ना। तो यही का होथे सरकार के भूमि अधिग्रहण। तो का होइस कि जब सरकार भूमि अधिग्रहित करिस तो कई अलग अलग नियम बनाए गिस, उसी ओकर कारण का है सरकार द्वारा भूमि अधिग्रहण के नियम लाए गिस। ठीक है, चल आगे पढ़थन। अब का पढ़, आगे क्या पढ़ना है हमको, मृदा, है ना। मृदा, क्योंकि भूमि का ही स्वरूप क्या है, मृदा, इसलिए हम क्या पढ़ेंगे, मृदा। मृदा में हम क्या पढ़ेंगे, मृदा, मृदा प्रतिच्छेदिका, इसमें मतलब मृदा की लेयर क्या होती है। ठीक है, मृदा का ऊपरी परत क्या होगा, निचली परत क्या होगा, किसमें खनिज तत्व पाए जाते हैं, किसमें आ, हम उर्वरकता होती है, हम वो पढ़ेंगे। ठीक है, अब हम देखेंगे भारत में मृदा का वितरण, कि भारत में मृदा कितने प्रकारों से पाई जाती है और कैसे कैसे इसका विभाजन हुआ है। ठीक है, अब समझो, जब संसाधन है मतलब हम इसका उपयोग करेंगे, अब जब किसी चीज का उपयोग होगा, है ना, तो उसका दुरुपयोग भी होगा। जब दुरुपयोग होगा तो वो चीजें क्या होंगी, खराब होंगी, खराब होंगी तो उसकी गुणवत्ता में कमी आएगी, तो क्या होगा भाई, भूमि निम्नीकरण। समझ गए? तो भूमि निम्नीकरण को भी समझना होगा कि जब हम भूमि में कोई भी कृषि कर रहे हैं, चराई करवा रहे हैं या फैक्ट्रीज लगा रहे हैं, किसी भी तरीके से हम क्या कर रहे हैं, मृदा का, भूमि का उपयोग कर रहे हैं, तो जब उसको एक्सेसिवली यूज किया जाएगा या मिस यूज किया जाएगा तो क्या होगा, भूमि निम्नीकरण। ठीक है, तो भूमि निम्नीकरण होगा, कोई चीज कमी हो रही है, है ना, तो उसको क्या होगा, हमें संरक्षण करना होगा, उसको बचाना होगा, उसके लिए उपाय करने होंगे, तो क्या होगा फिर हम क्या करेंगे, भूमि प्रबंधन। ठीक है, तो ये पूरा चैप्टर का रोड मैप है भाई। मैंने बोला था ना आपको माइंड मैप बताऊंगी, रोड मैप बताऊंगी कि कैसे चैप्टर को पढ़ा जाना चाहिए, कैसे इंटरलिंकिंग होनी चाहिए, है ना। तो वो मैंने पूरे चैप्टर का सारांश बता दिया। ठीक है, अब पूरा जो आपका क्वेश्चन होगा टू मार्क्स का, फोर मार्क्स का, पूरे इस चैप्टर इतने ही चीजों से होगा। अगर आप टॉपिक को भी कवर करते चले ठीक है, तो आप अपने आप क्वेश्चन फ्रेम कर लेंगे। ये बहुत अच्छा होता है, पता है, क्वेश्चन से पहले आप पहले टॉपिक फ्रेम कर लो, फिर ये सोचो कि इससे क्वेश्चन कैसे बनेंगे। ठीक है, जैसे मृदा परिच्छेदिका, आप इस टॉपिक को पढ़ लिए, अब आप समझ जाओगे भाई कि इस टॉपिक से क्या आएगा कि मृदा के परतों के बारे में बताओ या कोई एक परत के बारे में बताओ। ठीक है, भूमि का वितरण समझोगे, भूमि का उपयोग समझोगे, तो ये समझोगे भूमि का निम्नीकरण भी होगा, भूमि को हानि भी होगी, तो आप समझ जाओगे कि जब उपयोग किस प्रकार से हो रहा है तो उसकी हानि भी किस प्रकार से होगी, तो आप इसका आंसर भी लिख लोगे, है ना। तो टॉपिक्स को वैसे पढ़ा करो कि टॉपिक्स के अंदर पहले ये देखा करो कि उसमें पूछा क्या जाना चाहिए, है ना, या उसके ऊपर क्या पहले पढ़ा मैंने, नीचे क्या पढ़ा, फिर इंटरलिंक करोगे तो आपको आंसर फ्रेमिंग बहुत अच्छे से आएगी बच्चे, है ना। तो चलो ये हो गया, अब हम अपने क्वेश्चंस पे आते हैं। ठीक है, तो देखो पहला क्वेश्चन क्या है, भूमि उपयोग के वितरण को समझाइए, है ना। भूमि एक संसाधन है तो हम उसका क्या करेंगे, उपयोग करेंगे। तो उपयोग को समझाइए, तो आपके चैप्टर में इतने प्रकार से उसके उपयोग दिए होंगे। कितने टाइप से दिए भैया? वन भूमि, उपवन भूमि, कृषि भूमि, अकृषि भूमि, परती भूमि, बंजर भूमि, चराई भूमि। ये क्या है टोटल, हम भूमि के उपयोग इतने तरीकों से करते हैं। ठीक है, ये कंफर्म है। ठीक है, वन भूमि इट मीन्स क्या है, जहाँ पे वन होते हैं, लकड़ियां मिलती हैं, है ना, वो वन भूमि है। हमारे भारत में कितने प्रतिशत वन भूमि है, कितने प्रतिशत है, 23%। लेकिन सरकार क्या कहती है, कितने प्रतिशत होने चाहिए, 33%। ठीक है, वन भूमि हो गई। उपवन भूमि जहां बाग बगीचे होते हैं, जहां से जिस भूमि से वन उपज मतलब सॉरी फल फूल निकाले जाते हैं, तो वो भूमि किसमें आएगी, उपवन भूमि में। लेकिन क्या किया जाता है, अक्सर वन उपवन भूमि को बदलकर उस भूमि पे पेड़ पौधों को काट कर किसमें तब्दील किया जाता है, उसको कृषि भूमि में तब्दील कर दिया जाता है। इसलिए क्या हो रहा है, उपवन भूमि में कमी आ रही है। ठीक है, तो उपवन भूमि क्या हुई भैया, जहां बाग बगीचे होते हैं, जहां फल फूल उगाया जाता है। ठीक है, वैसी भूमि क्या होती है, उपवन भूमि। लेकिन कृषि भूमि क्या होगी भाई, जहां खेती की जाती है, है ना, या कुछ उद्योगों के लिए कच्चे माल तैयार किए जाते हैं ना, जैसे कपड़ा उद्योग होगा तो कपास की खेती की जाएगी, है ना, आ, शुगर फैक्ट्रीज होंगी तो उसके लिए गन्ना उत्पादन किया जाएगा, है ना। तो ये सब क्या होंगी, कृषि भूमि के अंतर्गत आएगी, है ना। हमारे यहाँ गन्ने की बहुत सारी शक्कर कारखाना है तो उसके लिए गन्ने की खेती भी होती है, है ना। तो ये सब किसके अंतर्गत आएंगी, कृषि भूमि के अंतर्गत। ठीक है, फिर अकृषि भूमि, ऐसी भूमि जिसके अं-, जिसके अंतर्गत कृषि नहीं की जाती, है ना, ऐसी भूमि है जिसके अंतर्गत कृषि नहीं की जा सकती। अब ऐसी क्या होगी, हिमाच्छादित पहाड़ होंगे, आप वहां कृषि कर पाओगे क्या, नहीं, है ना। रेत के टीले होंगे, वहां कृषि कर पाओगे क्या, नहीं। किसी मकान बन गया है, रे, रेलवे बन गई है, रोड बन गई है, वैसे जगह आप कृषि कर पाओगे क्या, नहीं। तो वैसी सब भूमि किसके अंतर्गत आती है भाई, अकृषि में। ठीक है, लेकिन अभी देखो क्या हो रहा है, जैसे अभी मैंने उदाहरण दिया कि क्या सड़कें बनानी है तो कहाँ से वो गांव के बीच से होकर जाएगी, मतलब सरकार क्या करेगी, हमारे कृषि भूमि जहां हम खेती कर रहे हैं उसको लेगी। तो इससे क्या होगा, कृषि भूमि में कमी आई और किसमें बढ़ोतरी होगी, अकृषि भूमि में। कृषि भूमि में कमी आएगी, किसमें बढ़ोतरी होगी, अकृषि भूमि में। ठीक है, समझ गए? ठीक है। पांचवा देखो, परती भूमि। परती भूमि क्या होती है भाई, किसान क्या करते हैं, खेती करते हैं भूमि पे, लेकिन क्या होती है कुछ समय बाद उसकी उर्वरता क्षमता कम हो जाती है, तो किसान क्या करते हैं, उसे कुछ वर्षों के लिए खुला छोड़ देते हैं कि चलो वो अपने आप हवा पानी से क्या करेगी, ह्यूमस उसमें बनेगा, जिससे उसकी क्या होगी, उर्वरता शक्ति बढ़ जाएगी। तो वैसी भूमि को क्या कहते हैं हम, परती भूमि। इसके आप दो प्रकार पढ़ेंगे, नई परती भूमि या वर्तमान और पुरानी परती भूमि। ठीक है। बंजर भूमि जिसमें किसी प्रकार का क्या हो सकता है, कृषि उत्पादन नहीं हो सकता है, किसी भी प्रकार के हम पेड़ पौधे नहीं उगा सकते, वो सब भूमि क्या आती है, बंजर भूमि। और चराई भूमि क्या होगी, जिसमें हम, जिसमें पशु क्या करते हैं, चराई चराई करते हैं, जिसमें घास उगे होते हैं, जिसमें हम पशु, जो गांव के पशु हैं या आप जितने भी हमारे गांव के आसपास चीजें मिलती है उसको वो क्या करते हैं, चरने जाते हैं। ठीक है, तो ये क्या हुआ, भूमि का उपयोग। हम विभिन्न तरीके से भूमि का उपयोग कैसे करते हैं, है ना बच्चे। इसके आंसर आपको चाहिए होंगे तो आप नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नंबर दिए हैं, वहां कॉल करके या लिंक में जाकर हमसे नोट्स, इसके पूरे हैंड रिटन नोट्स ले सकते हैं, है ना, जिससे आपको क्या होगी, पूरे आंसर फ्रेमिंग कैसे करनी है, ये सब चीजें आपको मिल जाएंगी। ठीक है, मैं इसको आपको सोचने का तरीका बता रही हूँ और एक आंसर किस तरीके से लिखा जाना चाहिए वो बता रही हूँ। ठीक है, ये जो क्वेश्चन आएगा वो फोर मार्क्स के लिए आएगा। ठीक है, it means आपको पचहत्तर अंक, पचहत्तर शब्दों के लिए लिखना है। तो आप सिर्फ क्या है, एक दो लाइन लिख के नहीं आएंगे, आप ये स्ट्रक्चर भी बनाएंगे। याद रखना, आपको क्या करना है, स्ट्रक्चर भी बनाना है बाजू में, और इसके हो गए तो एक एक की पॉइंट्स लिख देना है। उसके बाद हर पॉइंट को क्या करना है, बताना है। ठीक है, तब जाके आपको पूरे पांच चार मार्क्स मिलेंगे, है ना। तो ऐसे तैयारी करनी है आपको। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। दूसरा क्या है क्वेश्चन, वर्तमान परती और पुरानी परती में क्या अंतर है। तो पहले परती क्या होती है भाई बताओ। ऐसी भूमि जिसे किसान क्या होते हैं, कुछ समय के लिए खुला छोड़ देते हैं ताकि उसकी उर्वरता शक्ति बढ़ जाए। ठीक है, तो परती भूमि, ठीक है, इसकी पहला वर्तमान परती भूमि, पुरानी परती भूमि। वर्तमान परती भूमि it means वह भूमि जो केवल एक वर्ष के लिए पड़ती हो। ठीक है, पुरानी परती भूमि जो एक वर्ष से अधिक पड़ती हो। ठीक है, वर्तमान परती भूमि, पुरानी परती भूमि। तो वर्तमान परती भूमि क्या होगी, एक वर्ष के लिए पड़ती हो तो इसमें क्या होगी, उर्वरता क्षमता बढ़ेगी। ठीक है, ह्यूमस बढ़ेगा। इसको क्या होगा, अगर आप एक वर्ष या और ज्यादा अधिक छोड़ देंगे तो क्या होगी, ये किसमें बदल जाएगी भाई, ये बंजर भूमि में बदल जाएगी, ठीक है। तो ये आपको स्ट्रक्चर बनाना है, है ना। आंसर तो इधर आपको लिखने ही है इसके बारे में दो दो लाइन, लेकिन आपको ये स्ट्रक्चर भी बनाना है, तभी जाके चार मार्क्स मिलेगा, ठीक है। तो इसको अच्छे से देख लो भाई, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। क्या बोला है, उपवन भूमि कृषि भूमि से किस प्रकार भिन्न है, ठीक है। तो आप क्या लिखोगे भाई इधर, ठीक है, उपवन भूमि में क्या होते हैं भाई, उपवन भूमि क्या होती है भाई, जिसमें बाग बगीचे या फल वाले पेड़ हो, ठीक है। कृषि भूमि जिसमें खेती की जाती है, ठीक है। शुरुआती दौर में क्या किया गया, उपवन भूमि को कृषि भूमि में तब्दील कर दिया गया। It means क्या हुए, इधर से पेड़ काटे गए, उसको खाली किया गया, फिर उसमें क्या की गई, कृषि की गई। तो इसमें क्या हुआ, कमी आई, फिर इसमें क्या होगी, बढ़ोतरी आएगी। फिर क्या हुआ भाई, कृषि भूमि को करके हमने क्या कर दिया, उसको फिर कम कर दिया, फिर ये क्या बन गई, अकृषि भूमि, ठीक है। तो ये समझे आपको यहाँ पे क्या बताना, उपवन भूमि कृषि भूमि से किस प्रकार अलग है। तो उपवन भूमि में बाग बगी-, बाग बगीचे आते हैं, फल वाले पेड़ पौधे आते हैं, वहीं कृषि में हम खेती करते हैं और क्या होते हैं, क-, कुछ उद्योगों के लिए कच्चे माल की प्राप्ति होती है, ठीक है। तो ये दोनों आपका अंतर होगा, ठीक है। आगे देखो, कृषि भूमि में कमी होने के क्या कारण है, बताओ भाई क्या कारण है। कृषि भूमि क्या होती है, जहां खेती की जाती है या हम अलग-अलग प्रकार के अनाज उगाते हैं, ठीक है, ये हुआ कृषि भूमि। अकृषि भूमि क्या होती है, जहां कृषि की संभावना नहीं होती है। कृषि की संभावना कहाँ नहीं होगी भाई, जहां रेल्स बन गए, उद्योग लगे हैं, पहाड़ी प्रदेश हैं जैसे हिमआच्छादित प्रदेश हैं, रेत के टीले हैं, सड़क हैं, यहाँ हम खेती कर सकते हैं क्या वापस? नहीं। जहां मकान बन गए हैं वहां पूरा हम खेती कर सकते हैं क्या? नहीं। तो ऐसी भूमि क्या हो जाती है, अखेत, अकृषि योग्य, है ना, मतलब अकृषि भूमि, ठीक है। तो अकृषि भू-, योग्य भूमि अकृषि भूमि हो गई, है ना। तो, अम, कृषि भूमि में कमी क्या हुई, जब हम क-, भूमि को अकृषि भूमि में बदल रहे हैं। अकृषि भूमि में इट मीन्स उद्योग लगा रहे हैं, यातायात के विकास कर रहे हैं, यातायात के साधनों का विकास कर रहे हैं, रेल बिछा रहे हैं, सड़कें बना रहे हैं, मकान बना रहे हैं, है ना। तो ये सभी के कारण क्या होगी, कृषि भूमि में कमी होगी। तो आपको इसी सब पॉइंट्स को क्या करना है, लाइन से लिखने हैं। ठीक है बच्चे, समझ आया? चलो आगे बढ़ूं। चलो ठीक है, क्या पढ़ा था हमने कि कृषि भूमि की कमी होने के कारण बताइए, है ना। तो कृषि देखो, समझो, कृषि भूमि कम होगी मतलब क्या होगा, कहीं जो भी खेती है उसको क्या करेगी सरकार होगी, या सरकार क्या करेगी, किसी उद्योग लगाना है तो किसी निजी स्वामित्व वाले व्यक्ति को देगी, मतलब प्राइवेट को देगी, है ना। तो कहीं ना कहीं सरकार उस भूमि को लेगी पहले आपसे, है ना। तो क्या सरकार किसी भी भूमि को ऐसी ले सकती है कि चलो भाई दे दो हमको, या उसके लिए कुछ नियम बनाएगी, कुछ तो कुछ नियम बनाएगी। तो क्या होता है, सरकार ऐसे कुछ नियम बनाती है जिससे जो जिसके भू स्वामित्व वाली जमीन है उनको कुछ मुआवजा दिया जा सके, है ना। तो सरकार को क्या है, विकास करना है, तो सरकार का ये अधिकार होता है कि वे विकास के लिए किसी निजी स्वामित्व वाली भूमि को अधिग्रहित कर सके। इसलिए क्या किया उन्होंने, भू अधिग्रहण अधिनियम 2013 बनाया। ठीक है बच्चे, तो आपको पहले पॉइंट्स नहीं लिखने हैं, पहले आपको बताना है कि सरकार क्यों भूमि अधिग्रहित करेगी। तो क्यों करेगी, क्योंकि सरकार का ये अधिकार होता है कि वो अगर कुछ विकास के कार्य करने हैं तो वो निजी स्वामित्व वाली जमीन को अधिग्रहित कर सकती है। ठीक है, ये सरकार के पास अधिकार होता है। तो आपको पहले ये दो लाइन लिखनी है, उसके बाद भू अधिग्रहण अधिनियम 2013 लिखना है। ठीक है, तो इसको मैंने पूरा नहीं लिखा है, आपको कैसे पॉइंट्स के अनुसार इसको याद करना है वो बताया है। ठीक है बच्चे, क्या बताया मैंने, पॉइंट्स बताया कि आपको पूरे हाँ, सेंटेंस है जो वाक्य है आप वहां एग्जाम में फ्रेम कर सको, लेकिन उसके की पॉइंट्स बताया कि आप इस आंसर को कैसे याद कर सको। ठीक है, तो पहला देखना पुनर्वास एवं पुनर्स्थापना। ठीक है, इसका मतलब क्या भाई कि जैसे सरकार जिन जिनके से जमीन लेगी, है ना, अब आपने यहाँ इस रायपुर शहर से इतने जमीन को लिया तो यहाँ पे कोई रह रहे होंगे पर्सन लोग, तो इसको क्या करेगी, विस्थापित करेगी या इनके जमीन को लेगी। तो इस सरकार सरकार को क्या करना होगा, इनके पुनर्वास और पुनर्स्थापना का व्यवस्था करना होगा। या जो निजी फैक्ट निजी व्यक्तित्व ले रहा है उनके जमीन को अधिग्रहित, तो उनको क्या करना, इनके पुनर्वास और पुनर्स्थापना की व्यवस्था करनी होगी। ठीक है, सेकंड, निजी कंपनी अथवा सार्वजनिक निजी भागीदारियों के इस्तेमाल हेतु 80% सहमति होनी चाहिए। ठीक है, सरकार को लेना है वो तो डायरेक्ट ले लेगी, लेकिन अगर किसी प्राइवेट कंपनी को देनी है या पब्लिक प्राइवेट, मतलब उसमें सरकार और प्राइवेट दोनों काम कर रहे हैं, तो जहां पर की जमीन ली जाएगी वहां 80% लोगों को सहमति होनी चाहिए कि हम अपना जमीन देंगे, ठीक है, यहाँ पे काम करने के लिए, और हम और कहीं जाके बसने को तैयार है। ठीक है, तो कितने लोगों की सहमति होनी चाहिए, वहां रह रहे 80% लोगों की। ठीक है, तीसरा पॉइंट, विस्थापित या अधिग्रहण द्वारा प्रभावित परिवार, मतलब जिनका जमीन है वो तो उनको तो अधिक कुछ ना कुछ मिलेगा ही, लेकिन जैसे सपोज यहाँ पे कोई काम करने आ रहा है या किसी की खेती है तो यहाँ पे उस मालिक के साथ उसके नौकर भी होंगे, है ना, जो उसके काम करते होंगे। तो ये तो मालिक की जमीन ली है तो नौकर को क्या मिलेगा, बट नौकर भी तो यहाँ काम कर रहा था, है ना, तो उसके बारे में भी सरकार कुछ ना कुछ व्यवस्था करेगी, ठीक है। अगला पॉइंट, बहुफसली या सिंचित कृषि भूमि का गैर कृषि उपयोग अति विशेष परिस्थितियों में ही होगा। जैसे आपको समझ लो कि दो गांव नेशनल हाईवे बनानी है या कोई एक जगह को दूसरे जगह से जोड़ना है या हमें रेल लाइन बिछानी है, तो बहुत ही ऐसे कंडीशन में ही क्या करेंगे, जो बहुफसलीय जमीन होगी या सिंचित कृषि भूमि होगी उसको सरकार अधिग्रहित करेगी, ठीक है। सामाजिक एवं पर्यावरणीय, मतलब अगर वहां भूमि अधिग्रहण हो रहा है तो वहां के विस्थापित जो होगा, विस्थापन होगा लोगों का, तो उनके सामाजिक और पर्यावरणीय पहलू को भी देखेंगे कि उस भूमि को जो लिया जा रहा है तो उसके आसपास पे पर्यावरणीय क्या इफेक्ट पड़ेगा, लोगों को विस्थापित किया जा रहा है तो उसमें सामाजिक तौर पे क्या इफेक्ट पड़ेगा, इसको भी अध्ययन किया जाना चाहिए, ठीक है। जिस काम के लिए भूमि लिया गया है उसी काम में उसे उपयोग किया जाएगा। पता चला कोई फैक्ट्री, कोई निजी प्राइवेट वाला आया, सरकार को बोला कि मैं इतना भूमि लेना चाहता हूँ और यहाँ पे कोई शक्कर कारखाना लगाऊंगा, लेकिन बाद में क्या चला, पता चला उसने केमिकल फैक्ट्री लगा दी, तो ऐसा नहीं हो सकता। उसने जिस कार्य के लिए उस भूमि को लिया है वो उसी कार्य को करेगा वहां पे, ठीक है। तो ये समझ आया, ठीक है, तो ये चीजें क्लियर हो गई पॉइंट्स। तो आपको ये सब पॉइंट्स क्या करनी है, याद करनी है, ठीक है। आपकी बुक में पूरे अच्छे से दिए हुए हैं, लेकिन मैंने इसमें की पॉइंट्स बताए कि आपको याद कैसे करना है बच्चे, तो ठीक है, की पॉइंट्स ही लिख के लिख के आपको याद करोगे तो एग्जाम में आएगा, पूरे सेंटेंस को, वाक्य को पढ़ने की कोशिश करोगे तो बच्चे याद नहीं आएगा, ठीक है। चलो आगे पढ़ते हैं। मृदा परिच्छेदिका या मृदा की परतों का वर्णन कीजिए, है ना। हमने मृदा पढ़ा था, तो मृदा क्या होती है? सामान्य अर्थों में पृथ्वी की धरातल की ऊपरी परत या मिट्टी जिस पर वनस्पति उगती है उसे क्या कहते हैं? मृदा कहते हैं, है ना। सामान्य अर्थों पे जो पृथ्वी की सबसे ऊपरी परत होती है ना, उसको क्या कहते हैं हम? मृदा कहते हैं, ठीक है। मृदा की परतों को मुख्यतः तीन भागों में विभाजित किया जाता है, जैविक परत, खनिज परत, जैविक जैविक परत, खनिज परत और आधारित परत, ठीक है। तो आपको इसका डायग्राम भी बनाना होगा, ठीक है, और इसके बारे में पूरी चीजें बतानी होंगी, ठीक। चलो डायग्राम बनाते हैं, ठीक है, ये हुआ।
सबसे ऊपरी परत कौन सी हुई भाई हमारी? जैविक परत, जिसमें ये वाली परत होती है ओ और ये वाली होती है ए। उसके नीचे क्या आती है भाई? ये क्या होती है हमारी? खनिज परत, इट मीन्स बी। उसके नीचे आती है हमारी आधारी परत, इसमें आता है हमारा सी और आर, ठीक है। इसमें क्या होते हैं? बड़े पत्थर होते हैं और इसके ही वो चीजों से क्या बनती है हमारी सी परत। तो आपको ऐसा डायग्राम बनाना है, ठीक है, जिसमें आपको केवल जैविक परत, खनिज परत, आधारित परत नहीं, आपको ये लेयर भी दिखानी है, ठीक है। तो जैविक परत में क्या क्या आते हैं? ओ और ए। तो सबसे ऊपरी परत क्या होती है हमारी? ओ, जिसमें उसके नीचे क्या होती है? ए परत, ठीक है। खनिज परत बी परत होती है, आधारित परत सी और आर परत होती है, ठीक है। जैविक परत क्या होती है? इसमें जीव जंतु आधारित होती है, जिसमें ह्यूमस पाया जाता है। सबसे ऊपरी परत ओ होती है और ए इसके नीचे की खनिज परत होती है जो ओ पर ही निर्धारित करती है, ठीक है। कृषि भी क्या इसी परत पे की जाती है, है ना। तो सबसे ज्यादा कीटनाशकों का इफेक्ट भी किसमें पड़ेगा? इसी जैविक परत पे पड़ता है। और इसकी जो मोटाई है वो अलग-अलग जगह होती है, जैसे नदियों के क्षेत्र में जाएंगे तो इसकी मोटाई क्या होती है? जैविक परत की ज्यादा होती है, ठीक है। तो आइए आपको जैविक परत हो गई। खनिज परत क्या होती है भाई? ये बीज की परत होती है, ठीक है। इसमें जीवाश्म की मात्रा कम पाई जाती है और इसमें उन्हीं पेड़ पौधे की जड़ पाई पहुंचती है जिसकी जड़ें क्या होती है? बहुत लंबी। जैसे टमाटर के क्या होती है? जड़ें बहुत छोटी छोटी होंगी, तो ये कहाँ रहेंगी? सिर्फ इस परत तक होंगी, है ना, ये सिर्फ इस परत तक होंगी, ठीक है, ये सिर्फ इस परत तक होगी। लेकिन आम के पेड़ क्या बहुत बड़े होते हैं तो उनकी जड़ें भी लंबी होंगी, तो वो क्या होगी? इस आधारित खनिज परत तक पहुंचती हैं, ठीक है। लास्ट क्या है? आधारित परत। ये सबसे निचली परत होती है जिसमें सी परत जो होती है वो आर के खनिजों के विखंडन से बनती है, ठीक है। तो आपको इतना पूरा चीजें लिखने होंगे बच्चे। ये आपको मृदा की डेफिनेशन देनी होगी, इसके प्रकार बताने होंगे, डायग्राम बनाना होगा और इसके बारे में दो दो लाइन लिखने होंगे, तब जाके आपको चार मार्क्स मिलेगा। अगर आपने चुपचाप ऐसा ऐसा लिख दिया और डायग्राम नहीं बनाया तो नहीं मिलेगा। आपने सिर्फ इसके बाद इन बारे में बताया और इसके बारे में नहीं बताया तो भी फुल मार्क्स नहीं मिलेंगे। अच्छे मार्क्स चाहिए तो आपको पूरा आंसर अच्छे से लिखना होगा बच्चे, ठीक है। चलो आगे देखो, पृथ्वी की धरातल की ऊपरी परत जिस पर वनस्पति उगती है उसे क्या कहते हैं? क्या कहते हैं? जैविक परत। मैंने पिछले अभी बताया है ना, तो क्या होगा इसका जैविक परत, ये आपके दो अंक में आएगा और आया हुआ है, ठीक है। तो आपको सी और ए परत के बारे में लिखना है कि इसमें वनस्पतियां उगती है, उर्वरकता की मात्रा ज्यादा होती है, कृषि इसी पे की जाती है, नदियों के भाग में इसकी मोटाई ज्यादा होती है, है ना। तो आपको ये सब पॉइंट्स क्या है बताने हैं, ठीक है बच्चे। चलो आगे, भारत में पाई जाने वाली मृदा के प्रकारों की व्याख्या कीजिए, ठीक है। हमारे चैप्टर में हमने मृदा पढ़ा तो मृदा के प्रकार भी पढ़ेंगे, है ना, आपको देखा था ना, ठीक है। तो अपने देश में मुख्यतः छह तरह की कृषि, छह तरह की मृदाओं का फैलाव है। पहला जलोढ़ मृदा, दूसरा लाल पीली मृदा, काली मृदा, लेटराइट मृदा, वन मृदा, शुष्क मृदा। आपके चैप्टर में इतने मृदाओं के बारे में बताया गया है, ठीक है। तो चलो अब इन मृदाओं का हम क्या करते हैं, छोटा छोटा डेफिनेशन देख लेते हैं या एक एक की पॉइंट देख लेते हैं कि आपको अगर लिखना हुआ चार मार्क्स में तो पचहत्तर अंक लिखने हैं ना भाई, तो ऐसा थोड़ी है, बट आपको ये चीजें डायग्राम बना बना देना, छह तरह के होते हैं उसका नाम लिख देना और एक एक प्रॉपर्टी बता देना। तो पहला क्या है, जलोढ़ मृदा। ये क्या है, नदियों के किनारों में मिलती है, नदियों के किनारे वाले क्षेत्रों में पाई जाती है। लाल और पीली मृदा छत्तीसगढ़ में सर्वाधिक यही मृदा पाई जाती है, ठीक है बच्चों। और ये जो आ, कम वर्षा वाले क्षेत्र होते हैं वहां आग्नेय चट्टान और रूपांतरित चट्टानों में लौह धातु के प्रसार से मिलती है, तो इसका लाल रंग इसके कारण होता है और पीला रंग इन धातुओं चट्टानों में, इन चट्टानों में क्या होते हैं, जल योजन के कारण क्या हो जाती है, पीली पाई जा, पीली हो जाती है, ठीक है। तो छत्तीसगढ़ में सर्वाधिक कौन सी मृदा पाई जाती है, लाल पीली मृदा। काली मृदा, इसमें नमी धारण करने की क्षमता सर्वाधिक होती है, ठीक है। लेटराइट मृदा ये क्या होती है बताओ, ये अधिक वर्षा वाले क्षेत्रों में पाई जाती है, ठीक है। वन मृदा वनी क्षेत्रों में पाई जाएगी। शुष्क मृदा, वन मृदा ये पर्वतीय क्षेत्रों में पाई जाती है और शुष्क मृदा क्या है, ये थार मरुस्थल में पाई जाती है, ठीक है। तो अगर आप इतने भी प्रॉपर्टी लिखते हैं तो ये क्या होगा, आपका एक अच्छा आंसर तैयार हो जाएगा, ठीक है। आपको अगर नोट्स चाहिए सिर्फ इन सेलेक्टेड क्वेश्चन के, तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर कॉल करके या हम वेबसाइट में जाकर इसको ले सकते हैं, देख सकते हैं, ठीक है, ठीक है। किस प्रकार की मिट्टी में नमी धारण करने की क्षमता अधिक होती है भाई, काली मृदा में, तो आपको उसके पॉइंट्स बताने होंगे, ठीक है। अगला, भारत में अधिक वर्षा वाले प्रदेशों में कौन सी मिट्टी पाई जाती है भाई, लेटेराइट मृदा। तो आपको इसके बारे में बताना होगा कि लेटेराइट मृदा अधिक वर्षा वाले, अधिक बारिश वाले, अधिक तापमान और अधिक वर्षा वाले क्षेत्रों में पाई जाती है। और क्या होती है, जब ये ईंटों इस, इसमें लेटेराइट मृदा से क्या बनाए जाते हैं, ईंटें बनाए जाते हैं, ठीक है। आगे चलो अब आते हैं भूमि के निम्नीकरण के क्या मानवीय कारक है। हमने देखा कि भूमि का उपयोग कर रहे हैं, है ना, मृदा मृदा का डिफरेंट परत देखा है ना, तो अब क्या देखते हैं भूमि के निम्नीकरण के क्या मानवीकरण है। तो भूमि का निम्नीकरण क्या है कि जब उसकी भूमि की क्षमता पहले से कम होने लगे, है ना, कि भूमि की जो क्षमता है वो पहले से कम होने लगे, तो उसको क्या कहेंगे हम, भूमि निम्नीकरण। जैसे जो कृषि है उसमें उत्पादकता क्या हो गई, भूमि की कम होने लगे, है ना, कि हमें बहुत ज्यादा जो उर्वरक है उसका प्रयोग करने लगे उसकी उर्वरकता बढ़ाने के लिए, है ना, वो सिंचाई को बहुत ज़्यादा करने पड़े, तो क्या होगा, उसकी जो भूमि है उसकी क्वालिटी क्या होगी, कम होने लगे, उसी को क्या कहेंगे हम, भूमि निम्नीकरण। ठीक है, जैसे बाढ़ के कारण क्या होगा, खेत खेत पर रेत बिछ जाए और वह कृषि या चराई योग्य नहीं रहे। क्या होता है, बाढ़ होता है तो बहुत सारा जब पानी एक साथ आता है तो अपने साथ क्या होता है, वो बालू रेती वगैरह सब लेके आता है, तो क्या होगा, वो पूरे कृषि भूमि पर बिछ गई, तब उसमें कृषि हो पाएगी क्या, नहीं, तो क्या हुआ, उसकी क्षमता कम हो गई, उपज क्षमता कम हो गई, तो क्या हुआ, भूमि का निम्नीकरण हुआ। ठीक है, तो जो बाढ़ वाला कारण था वो क्या था, प्राकृतिक कारण, लेकिन ऐसे कौन से मानविक कारण है जिसके कारण भूमि का निम्नीकरण होता है। ठीक है, तो इसको समझते हैं। कृषि कार्य, कृषि कार्य कैसे, हम बहुत ज्यादा कीटनाशकों का उपयोग करें, उर्वरक चीजों का उपयोग करें, है ना, बहुत बार ही बार जब कृषि एक ही जमीन पे करे तो क्या होगा, इसकी उर्वरता क्षमता कम होगी, है ना, तो ये कृषि कारणों के कारण होगा। सिंचाई, लवण, मतलब क्या होगा, बहुत ज्यादा जब सिंचाई करोगे एक ही जमीन पे कृषि कार्य के लिए किसी भी चीजों के, तो क्या होगा, उसको जो नीचे निचले परतों पे लवण होते हैं वो क्या होगा, ऊपरी परत पे आके जम जाएगी, तो पूरी ऊपरी परत पे लवण, लवण जम जाएगी, तो क्या होगी, सॉलिड उसकी बढ़ जाएगी, है ना, तो वो क्या होगा, उसमें फिर वो जो उर्वरता क्षमता है वो कम होगी, उर्वरता क्षमता कम हुई तो उसमें उपज की मात्रा क्या होगी, कम हो जाएगी। ठीक है बच्चे, अब क्या है, अत्यधिक चराई, अत्यधिक चराई के कारण क्या होता है, जो घास के घास क्या होती है, मिट्टी को बांधने का काम करती है। और जब बहुत ज्यादा अत्यधिक चराई होगी तो क्या होगा, घास को पशु खाएंगे, है ना, तो क्या होगा, मिट्टी ढीली हो जाएगी, मिट्टी ढीली होगी तो क्या होगी, वर्षा के पानी जैसे भी सिंचाई वगैरह होगी, पानी बहते हुए क्या होगी, फिर वो पानी मृदा क्या होगी, पानी के साथ बहना शुरू कर देगी। ठीक है, तो क्या होगी, ऊपरी परत चलेगी, मतलब जैविक परतें चलते जाएंगी, तो क्या होगा, फिर वो नीचे क्या होगी, जो कृषि योग्य परत होगी वो आ जाएगी। ठीक है, ओपन कास्ट उत्खनन, क्या जब बहुत बड़े माइंस होते हैं, खनन किए जाते हैं, धातु निकाले जाते हैं या किसी भी प्रकार के खनिज उत्पादन किया जाता है, निकाला जाता है, उससे क्या होता है कि फिर आसपास की जो जमीन है वो उससे इफेक्ट होती है, है ना। सेकेंडली, जो वहाँ पे उत्खनन किया जाता है उसकी जो मिट्टियां हैं वो उड़ के दूसरे जगह पे जाएंगी आसपास के क्षेत्रों में, तो उस जगह को भी क्या करती है, वो इफेक्ट करती है। ठीक है, तो उसके कारण क्या होगा, भूमि की जो क्षमता है वो कम होने लगेगी। सीमेंट उद्योग हो गया या अन्य निर्माण उद्योग होंगे, मृदा निर्माण उद्योग, उसमें कण जो होंगे उसके चूना पत्थर के उपकरण हो गए या मृदा जिसके निर्माण करें वो फिर क्या होंगे, आसपास के क्षेत्रों में उड़कर जाएंगे, तो फिर क्या होगी, वहां पर के जो कृषि योग्य भूमि है या जो वन भूमि है उसको क्या करेंगे, वो प्रदूषित करेंगे। ठीक है बच्चे, तो ये क्या है, मानवीय कारक है, है ना, जिसके कारण क्या होते हैं, भूमि का निम्नीकरण होता है। तो आपको जब पूछा जाएगा तो इन कारणों को आपको लिस्टिंग करनी होगी। ठीक है, अगला है गरीब लोग भूमि निम्नीकरण के शिकार हैं या उसके कारण गरीब है, ये दोनों कोरिलेट हो, ठीक है, कि जब गरीब है तो उसके कारण क्या है, भूमि एक सीमित है, है ना, इतना ही सीमित भूमि है, तो क्या कर सकते हैं इसको, ये क्या पड़ती के लिए छोड़ सकते हैं क्या, पड़ती भूमि एक साल के लिए नहीं, क्योंकि उनको क्या उसमें तो अनाज उगाना ही है, अनाज उगाएंगे तभी तो क्या होगा, उनका भरण पोषण होगा, है ना। तो क्या होगा, ये इसके कारण क्या होता है, ये और अधिक अनाज, अनाज उगा नहीं पाते, इससे क्या उनकी जो स्थिति है वो गरीब की ही रहती है, ठीक है। तो इस तरीके से आपको ये आंसर लिखना होगा। ये क्या है, आपको लॉजिकल है, तो इसको आपको कारण सहित और लॉजिक वे में लिखना होगा, ठीक है। तो इस आंसर को आप खुद फ्रेम करेंगे। अगला है भूमि प्रबंधन के लिए कौन-कौन से तरीके अपनाए जा सकते हैं, उल्लेख कीजिए, ठीक है। भूमि का उपयोग करेंगे, जैसे हमने समझा था विकास बनाम संसाधन, संसाधन को अच्छे से सुरक्षित भी करना है और विकास भी करना है, है ना। तो सेम उसी प्रकार क्या होगा, भूमि का प्रबंधन भी करना है, क्योंकि भूमि का निम्नीकरण हो रहा है, भूमि की क्षमताएं कम हो रही है, तो हमें सुनियोजित ढंग से भूमि का उपयोग करना होगा कि कृषि भूमि भी सही रहे, वन भूमि भी रहे, अकृषि भूमि भी रहे, हम मकान भी बनाएं, है ना, उपवन भी रहे, तो ये सब चीज़ों को हमें ध्यान देना होगा, है ना। तो उसके लिए क्या होना करना पड़ेगा, हमें प्रॉपर प्लानिंग करनी होगी। तो उसी के लिए क्या है, नगर एवं गांव का नियोजित विकास किया जाए कि सड़कें ऐसी निकाली जाए कि ज़्यादा से ज़्यादा कृषि भूमि को हम इफेक्ट ना करें, है ना। उद्योग ऐसे लगाए कि आसपास के जो क्षेत्र है वो प्रभावित ना हो। बंजर भूमि का उपयोग करें हम कि देखें कि कहाँ पे बंजर भूमि है, वहाँ पे कुछ संभावना है क्या कार्य करने की। पड़ती भूमि का उपयोग करें, जैसे अगर लग रहा है कि 1 से 2 साल हो गए इस भूमि पे कुछ कार्य नहीं हो रहा है तो उसमें कृषि कार्य किया जाए या कोई भी वन उपज उगाया जाए, फल फूल उगाया जाए, वन संरक्षण वनारोपण की विधियां अपनाई जाए, मृदा संरक्षण का रोकथाम किया जाए कि कहीं पे ऐसा लगे कि पानी के बहाव के कारण मृदा का निम्नीकरण हो रहा है या बहुत ज़्यादा मृदा के में कीटनाशकों का उपयोग करने से मृदा की प्रदूषित हो रही है, तो वैसी चीज़ों को हम ध्यान में दें। घर के आसपास की भूमि का उपयोग करें, जैसे हमारे घर में आंगन होते हैं, पीछे बाड़ी, तो वैसे ही आप अपने घर के आसपास भूमि का है कि क्या वहाँ थोड़ा बहुत उपयोग किया जाए, जिससे क्या होगी, उसकी उर्वरता क्षमता बढ़ेगी और हमारे लिए क्या होगी, वो एक संसाधन उपलब्ध कराएगी, ठीक है बच्चे। तो ये क्या था, पूरा भूमि प्रबंधन हमने समझा, ठीक है। तो ये पूरा चैप्टर आपने समझ लिया, ठीक है, कि कैसे इस चैप्टर को पढ़ना है, कौन कौन से टॉपिक है और कैसे आपको जाना है इसे सर्कुलर वे में, कि तब आप एक एक से एक दूसरी चीज़ों को कनेक्ट करते हुए पढ़ पाएंगे। जब लॉजिकल वे में पढ़ोगे ना बच्चे, तो क्या होगा, आपको चीज़ें अच्छे से समझ आएगी, ठीक है। तो ये चैप्टर था हमारा भूमि संसाधन, जिसमें हमने 2 मार्क्स और 4 मार्क्स के क्वेश्चन को पढ़ लिया, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो में हम क्या देखेंगे, इसके 1 मार्क्स के क्वेश्चन, जो छोटा सा ही टॉपिक होगा जिसमें हम पूरे 1 मार्क्स के क्वेश्चन को देखते हुए चलेंगे, ठीक है बच्चों। तब तक आप अपने तैयारी अच्छे से करिए और बेस्ट ऑफ लक।